नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आप देख रहे हैं telling tuber. दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं कैसे हमारे जो corrupted P D F file है या कि कोई फाइल को आपने स्कैन किया और किसी से रिसीव किया, व्हाट्सएप से हो चाहे कोई मेल के थ्रू से, और वो फाइल हम जैसे ओपन करते हैं तो वो ओपन नहीं होता है, एरर दिखाता है, या तो ओपन होने के बाद भी वो ब्लैक कलर का दिखाता है, यानी कि ब्लैक कलर। तो मैं यहाँ पे अभी अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों अभी मेरा व्हाट्सअप ओपन हो चुका है और यहाँ पे जिनसे हम फाइल लिए थे मैं उनका वाला निकाल देता हूँ। वो फाइल कौन सा फाइल था जो कि मेरा करप्ट हो गया था और ये फाइल मुझे सेकंड टाइम नहीं मिलने वाला था, ना ही मैं इसको सेकंड टाइम कहीं से निकाल के इसको फिर से और एक बार इसको देख सकता हूँ। आप देख सकते हैं मैं इसको डाउनलोड कर लिया हूँ। अभी मैं हम डाउनलोड में जाएंगे और यहाँ पे ये फाइल जो है इसको हम ओपन कर चुके हैं। ये मेरा पीडीएफ खुला है और आप यहाँ पे देख सकते हैं यह अभी ब्लैंक है, यानी कि हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो आज हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे कैसे इसको हम लोग रिपेयर करेंगे। दोस्तों इसको रिपेयर करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है ऑनलाइन। ऑनलाइन में हमें वही सेम चीज़ करना है और मैं यहाँ पे आपको हमें यहाँ पे टाइप करना होगा पीडीएफ फाइल रिपेयर। जैसे हम यहाँ पे पीडीएफ फाइल रिपेयर करके आएगा, ये यहाँ पे देख सकते हैं I love PDF करके सबसे पहले आता है। इसका ऊपर हमें क्लिक करना है। कुछ आ, मेरा इससे पहले एक वीडियो हम दिए थे तो जिसमें से कुछ यूज़र मुझे बोले थे जिन्हें मेरा फाइल अपलोड नहीं हो पा रहा है। दोस्तों आप यहाँ पे देखिए सिलेक्ट पीडीएफ फाइल या और ड्रॉप फाइल here. मैं यहाँ पे सिलेक्ट पीडीएफ फाइल के ऊपर क्लिक करता हूँ। मेरा डाउनलोड में सबसे पहला वाला यहाँ पे पड़ा हुआ है, इसको हम अभी यहाँ पे ओपन करेंगे। जैसे यहाँ पे हम ओपन करेंगे ये मेरा अभी अपलोड हो गया है और यहाँ पे कुछ विजिबल भी आ रहा है। तो हम यहाँ पे repair पीडीएफ के ऊपर क्लिक करते हैं। कुछ फाइल अभी ये अपलोड होगा, इसके बाद ये रिपेयर होगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स ये अपलोड चल रहा है अभी। जैसे आपका इंटरनेट का स्पीड होगा उसी हिसाब से ये दिखाएगा आपको। दोस्तों फाइल ये मेरा अपलोड कंप्लीट हो चुका है। अब ये ऑटोमेटिकली रिपेयर के लिए ले रहा है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है trying to repair P D F. आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा this task has been proceed successfully ये हो गया और यहाँ पे ऑटोमेटिक डाउनलोड के लिए दिखा रहा है। मैं यहाँ पे स्टार्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूँगा और ये मेरा डाउनलोड हो चुका है। जैसे मेरा डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा तो हम यहाँ पे डाउनलोड में जाएंगे और मेरा डॉक्यूमेंट वाला जो फोल्डर है अभी यहाँ पे हम देख लेते हैं। ये मेरा अभी फ़िलहाल रिपेयर होकर डाउनलोड हुआ है क्योंकि आप टाइम देख सकते हैं दस तेरह और यहाँ पे दस तेरह ही हुआ है। और मैं इसको अभी ओपन कर लेता हूँ।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो फाइल मुझे मिला था, ये मेरा जो करप्टेड फाइल था जो खुल नहीं रहा था, ये अब क्लियरली हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपका इस तरह का कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप सेम ऑनलाइन प्रोसेस पे कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।